Cap smallcap में पिछले कुछ दिनों से रिबाउंड है, उस पर आपसे बात करनी है, पर उससे पहले एक बार व्यूअर्स को भी दिखा देते हैं किस तरह से आपको लगातार सलाह दी जा रही है कि ये जो डिप आया है, मार्च में डिप आया है, स्पेशली पिछले कुछ दिनों का जो डिप आया है, ये मौका है खरीदारी करने का।
भरोसा रखिए, Midcap Smallcap शेयर भी चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत क्या है? दिक्कत हमारी थॉट प्रोसेस में। पैसा Midcap Smallcap शेयरों में बनेगा। मार्च में क्वालिटी midcap stocks में आपको खरीदारी करनी है, तब करनी है जब फंड को नहीं लेना है, तब करनी है जब सबको बेच के निकलना है, तब करनी है जब सबका फोकस largecap पर है। अगले 10-15 दिन आपको मौका देगा ये मार्केट, और ये लाइन गोट गोट के याद कर लीजिए, मार्च में लेंगे, April में चलेंगे।
April में चलेंगे।
कभी कभी क्या होता है कि रिपीट भी करवाना होता है, याद भी करवाना होता है। अच्छी क्वालिटी के Midcap और स्मॉल कैप शेयरों की लिस्ट आपको बनाकर तैयार रखनी है, बढ़िया क्वालिटी के। हमारी स्ट्रेटेजी बहुत क्लियर है। इस पैनिक और ख़राब माहौल में मार्च में हम लेंगे और April में ये शेयर चलेंगे। मार्च के महीने में लेना है और पैनिक ना करें, चिंता ना करें। अच्छे स्टॉक्स आपके पास हैं, सबके भाव आएंगे। इस पे काम भी कर रहा हूँ और मैं तो मार्च के महीने में पैसा लगाऊंगा भी, पर्सनली भी मैं तो पर्सनली लगाऊंगा भी।
जी, आपने कहा भी है। हम्म।
मार्च का महीना आपको पैसा लगाने का मौका देगा, मौका दे रहा है। अगर मार्केट ज़्यादा समझदारी से एक बड़ा पैनिक दे दे तो, तो क्योंकि मैं तो बोल रहा हूँ पैनिक नहीं होना चाहिए, तो पैनिक दिखे तो पक्का खरीदना है। इस पैनिक में अगर हुआ तो अगले पंद्रह दिनों में मैं भी तैयार हूँ अपना पैसा लगाने के लिए। अब से लेकर मार्च के अंत तक मौका मिलेगा, पैनिक दिखेगा, कमजोरी दिखेगा, खरीदेंगे। It is as simple as that. गजब की तेजी Midcap Smallcap शेयरों में बनती दिख रही है, पैसा बनेगा, शांति से बैठे रहें, कुंडली मार के।
कुंडली मार। हाँ जी, ये बात तो सही है। जब बाकी जब जगह पैनिक बन रहा था, गिरावट को देखकर कई सारी चीज़ें हो रही थी, आपने कहा था यही तो मौका बनता है, यहीं पर तो मौका ढूंढना चाहिए, और वही मौका बना है बाजार में।
दीप, मैं आपको एक बहुत ऑनेस्टली और सिंसियरली बताना चाहता हूँ, बाज़ार के काफ़ी लोगों से बातचीत होती है, बड़े बड़े लोगों से मुलाकात होती है, और एक्चुअली है ना, इस तरह का कॉल देना इस तरह के माहौल में बहुत मुश्किल काम है। क्यों है? <clears throat> सब डराते हैं, अरे पूछो मत, ये तो बबल है, बस्ट हो जाएगा, फ्रोथ बहुत है। फिर ये भी आता है और इतनी सप्लाई आ रही है, देखो ये टीसीएस इतना ब्लॉक आ गया, टाटा मोटर्स इतना ब्लॉक आ गया, इसका ब्लॉक आ गया, उसका ब्लॉक आ गया, प्रोमोटर भेजा, आज भी दो तीन ब्लॉक डील है, उसका विश्लेषण करेंगे, आ, सारा पैसा तो उधर जा रहा है।
आज भी है।
बात तो सही है, लेकिन ये क्या चीज़ ऐसी जो आपको हमको सबको पता नहीं है, पता तो सबको है।
जी।
तो मेरा पॉइंट सिंपल है कि अच्छे भाव और अच्छा समय दोनों साथ में मिलेंगे नहीं आपको।
यस।
जब बीस मार्च के आसपास, अठारह मार्च के आसपास हम जब ठोक ठोक के बोले, तब माहौल बहुत ख़राब था, और ज़्यादा नहीं, चार पाँच दिन पहले की बात है ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
वैसे दस दिन हो गए, लेकिन सेशंस के हिसाब से देखेंगे तो चार ट्रेडिंग सेशन। तो मेरा पॉइंट सिंपल है दीप <clears throat> कि आपको पैनिक में ख़राब से, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि आजकल करेक्शन पहले दो ही तरह के होते थे, एक प्राइस वाइज करेक्शन होता था, दूसरा टाइम वाइज करेक्शन।
बिल्कुल।
आजकल लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट करेक्शन होने लगा वो सेंटीमेंट वाइज करेक्शन है।
हम्म।
लोगों का सेंटीमेंट तुरंत ही बाईस हज़ार की Nifty पे सोलह हज़ार की Nifty का आ जाता है।
करेक्ट।
मतलब <laughs> हाँ तो हाँ मिड कैप इंडेक्स पाँच परसेंट घटेंगे, करेक्शन सात परसेंट होगा और मूड सत्रह परसेंट जितना खराब हो जाता है।
इमीडिएटली तो दो तीन दिन थोड़ा खराब हुआ वहां से। यस।
सो I think इसलिए हमारी राय बहुत क्लियर है, अब भी है और बहुत साफ साफ कहूँगा, अब March में लेंगे, April में चलेंगे। मैं आपके सामने एक बार तुरंत रखना चाहता हूँ, चुनिंदा midcap smallcap शेयरों में खरीदारी करनी ही करनी है। पहली बात, वित्त वर्ष के आखिरी हफ्ते में फंड्स की खरीदारी होगी, कल भी आपने देखी, आज भी देखेंगे। एनएवी बढ़ाने के लिहाज से उनके लिए खरीदारी करने का अच्छा मौका है, क्योंकि भाव नीचे है और उनके पसंदीदा शेयर करेक्शन के बाद सस्ते मिल रहे हैं, तो फंड के लिए अच्छा मौका है, आपके लिए भी अच्छा मौका है, अच्छे शेयर खरीदिए। और मेरा मानना है कि April से लेकर जून तक के तीन महीने तक के इलेक्शन तक का व्यू लेकर आप चार जून को नतीजे आएंगे। सो April और मई दो महीने का व्यू रख लीजिए कि भाई मैं इलेक्शन के पहले इसको तीन महीने के दो महीना कर दीजिए, दो महीने के नज़रिए से आप निवेश करिए April और मई के हिसाब से। इलेक्शन के आसपास रिव्यू कर लेंगे हम, क्या करना है क्या नहीं करना है। सो मेरा पॉइंट क्लियर है, आपको मौके खरीदारी करेगा। एक और चीज़ जो कल ऐड की थी, आज फिर से कहना चाहता हूँ, जो इसमें आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपने पिछले चार पाँच सेशन में खरीदा है, अगर आपने पिछले चार पाँच सेशन में खरीदा है तो तो क्या, तो जल्दी में मत बेचिएगा, जल्दी में मत बेचिएगा।
हम्म तो तो क्या,
क्या हुआ है, पिछले चार सेशन के डेटा बताता हूँ दीप।
जी।
बीस March से लेकर अब तक <clears throat> midcap इंडेक्स कितना बढ़ा है?
कितना?
चौबीस सौ पॉइंट, चौबीस सौ पॉइंट midcap इंडेक्स बढ़ा है, साढ़े पाँच परसेंट।
चौबीस सौ
ठीक है, बीस March से अब तक smallcap इंडेक्स सात सौ बीस पॉइंट बढ़ा है, पाँच परसेंट। तीन दिन से पॉजिटिव क्लोज हो रहा है।
जी।
Nifty डावाडोल है, बैंक Nifty डावाडोल है, smallcap midcap, ये ताकत और पावर है छोटे शेयरों का।
दिखाता है बिल्कुल, डरिए मत,
डरिए मत, डराने के लिए आपको बाहर वाले की जरूरत ही नहीं, खुद भी आप डरे होते और ऊपर से और कोई डरा दे, आप पहले डरे और मैं ऊपर से आके और डरा दूं,
करेक्ट, और डबल इम्पैक्ट हो जाता है।
मतलब क्या है, जब लेने का वक्त है उस समय डरेंगे तो कैसे काम चलेगा, करेक्ट।
एग्जैक्टली। हम्म
सो इसलिए बिल्कुल निश्चित तौर पे डटे रहें, टिके रहें। हाँ, खराब क्वालिटी के शेयर की बात नहीं कर रहा, अच्छी क्वालिटी के शेयर, वैल्यूएशन जिसके ठीक हो, सत्तर अस्सी के मल्टीपल वाले नहीं चाहिए, कचरा टाइप के स्टॉक है वो नहीं चाहिए, ये ध्यान में रखिए। ये अब आप एकदम बिल्कुल क्लियर रखिए, ये व्यू क्लियर। इसलिए आज मैंने एक रील भी डाली कि midcap smallcap share क्यों भाग रहे हैं और आगे कितना और भाग सकते हैं, तो इसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा।
हम्म रील भी डाला है।
अच्छी तेजी बन रही है और माहौल बनेगा। अभी तो देखिए, अभी तो क्या है, ये तो ये तो अभी तक लोगों ने लेने हैं। दीप है ना,
हम्म
दस में से आठ लोगों से बात करो, आ यार ये March निकल जाने तो April में देखेंगे, आओ April में तब तक आठ परसेंट दस परसेंट ऊपर मिलेंगे, सात परसेंट ऊपर मिलेंगे, लेना फिर आके April में लाया।
जी, हम्म चली जाएंगे एग्जैक्टली।
पैसा तो वही मोटा बनाएगा जिसने March में लिया है,
हम्म करेक्ट,
जिसने छह दिनों की एसआईपी की है।
यस,
एसआईपी का कोई रूल ऐसा नहीं है कि एसआईपी आपको महीने में एक ही दिन करनी होती है। शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी भी आती है, छः हफ्तों की भी आती है, छः दिन की भी आती है। आपको उस समय पकड़ना है, उस समय कैसी करनी है, करेक्ट?
उस समय पकड़।
एंजॉय, हैव फन,
बाईस बाईस तारीख को छह दिन वाली शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी भी आपने बात करी थी, वहां से मूव।
देख लीजिए बिल्कुल। तो इसलिए कॉन्फिडेंस रखिए आप अपने आप पे, मार्केट पे और अपने पोर्टफोलियो पे।
बिल्कुल कॉन्फिडेंस तो रखना है, और डिप जो आता है वही सही मौका रहता है खरीदारी करने का, और वहीं पर आप देख रहे हैं मौके अच्छे आ रहे हैं। अच्छा।